pizza खाना तो सभी को पसंद है, लेकिन घंटों इंतज़ार करना किसी को भी पसंद नहीं। तो आप लोगों की बेहद फरमाइश पे मैं आज आपके लिए बेहद आसान pizza बनाने की रेसिपी लेकर आई हूँ। ना तो आपको घंटों वेट करना पड़ेगा, ना आटा गूंदना पड़ेगा, ना आटे को राइस करना पड़ेगा, ही हमें इसमें Oven का यूज़ करना होगा।
और ना ही
झटपट से सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट के अंदर हम ये मिनी pizza बनाकर तैयार कर लेंगे।
दिखे।
देखने में ही आपको जितने ज़बरदस्त लग रहे हैं, खाने में इससे कहीं ज़्यादा ये डिलीशियस बनकर तैयार होते हैं। तो चलिए फिर जल्दी से रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही मज़े मज़े की रेसिपीज़ आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, Assalam O Alikum, welcome to blue pan kitchen. तो ये बहुत ही टेस्टी और झटपट सा pizza बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है ये जान लेते हैं। सबसे पहले तो pizza बनाने के लिए हमें चाहिए आलू। तो आलूओं को मैंने ग्रेट करके पानी के अंदर रखा हुआ है। तकरीबन पाँच से सात मिनट हो चुके हैं इनको पानी के अंदर रखे हुए। तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए थे और उनको मैंने छोटे वाली साइड से ग्रेट किया था। जो आलू के लंबाई वाली साइड है ना, वहाँ से ग्रेट नहीं करना, हमें आलूओं के बड़े बड़े लच्छे नहीं चाहिए, छोटे वाले लच्छे चाहिए। अब इसी पानी के अंदर हम आलूओं को अच्छे से धो लेंगे। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़बरदस्त से ये पिज़्ज़े बनकर तैयार होते हैं और बच्चों के तो बहुत ही फेवरेट हैं और बच्चों को आप आसानी से ये बनाकर लंच में दे सकते हैं। इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, चाहे आप सुबह में लंच तैयार करें, बहुत ही झटपट और जल्दी से तैयार हो जाता है। तो अब यहाँ पे आलूओं को अच्छे से धोने के बाद मैंने एक स्ट्रेनर के अंदर निकाल लिया है। तो अब हम दबाएंगे और दबा के इसका पानी जो है वो निकाल देंगे। आप चाहें तो हाथों की मदद से दबा लें या फिर किसी कपड़े में डाल के आप इनका पानी सारा ड्रेन कर लें। तो यहाँ पे देख सकती हैं कि पानी सारा मैंने खुश्क कर लिया है, आलू जो है बिल्कुल खुश्क हो चुके हैं। तो इसी तरह के हमें चाहिए, इसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे मेरे पास है एक प्याज, मीडियम साइज़ की एक प्याज लेकर इसको मैंने बारीक सा काट लिया था, ये इसके अंदर डाल देंगे। अगर आपको प्याज पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर दें, अगर डालेंगे तो इसे अच्छा फ्लेवर ही आएगा। और दूसरी चीज़ जो इसके अंदर जाएगी वो है मैदा। थ्री टेबल स्पून मैंने मैदा लिया है और इसको हम छान के यूज़ करेंगे। छान के हम मैदे को इस्तेमाल करेंगे। तो अब इसके अंदर सीजनिंग के लिए डालेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च। आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं जितना आपको तीखा खाना पसंद है। तो मैं यहाँ पे बच्चों के लिए बना रही हूँ तो इसलिए मैं यहाँ पे कोई स्पाइसेस वगैरह यूज़ नहीं कर रही। अगर आप अपने लिए बना रहे हैं तो आप इसको मज़ीद तीखा कर सकते हैं जितना आपको पसंद हो। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलूओं को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मैदे की कोटिंग अच्छे से आलूओं के ऊपर आ जाए। तो आप चाहें इसे हाथों की मदद से भी आप अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आलू जो हैं इसके ऊपर हल्का हल्का सा मैदा कोट हो चुका है। तो बस हमें इतने ही चाहिए। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में आलू ले रहे हैं तो आप उस हिसाब से इसके अंदर मैदा भी ऐड करिएगा।
तो अब चलते हैं।
कुकिंग की तरफ तो यहाँ पे मैंने एक पैन में वन टेबल स्पून ऑयल डालकर इसको अच्छे से ग्रीस कर लेंगे।
तो अब जो हमने आलूओं का बैटर बना के रखा था इसे अच्छे से एक दफ़ा मिक्स कर लेंगे, क्योंकि मैदा जो है वो जाके पैंदे में बैठ जाता है, इसलिए इसे मिक्स करना बहुत ज़रूरी है।
फ्लेम
फ्लेम को हम यहाँ पे लो रखेंगे और लो फ्लेम पे हम ये सारा काम करेंगे। तो ये दो सर्विंग स्पून भर के मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं और इसको अच्छे से सेट करके इसकी गोल सी शेप बना देंगे हम। अगर आप बड़ा pizza बनाना चाहते हैं तो एक ही दफ़ा सारे पैन में डाल के तो आप इसको बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे मिनी pizza बना रही हूँ बच्चों के लिए। तो ऐसे मैं दो सर्विंग स्पून भर के जो है एक एक पिज़्ज़े के लिए डाल रही हूँ और उसे अच्छे से ऊपर से हल्का सा प्रेस कर देंगे और साइडों से इसको कवर करके इसको गोल कर देंगे, जैसे पिज़्ज़े की शेप होती है राउंड शेप दे देंगे।
यकीन
यकीन करें ये पिज़्ज़े इतने मज़े के बनते हैं और बनाने में टाइम भी बिल्कुल नहीं लगता। आप तो रोज़ ही ये pizza बनाया करेंगे। सारे पिज़्ज़े मैंने पैन के अंदर अरेंज कर दिए हैं, इसको ऊपर से कवर कर देंगे और फ्लेम को हम यहाँ पे लो ही रखेंगे। लो फ्लेम पे हम तीन से चार मिनट तक इसको एक साइड पे पकाएंगे। चार मिनट के बाद हम ढक्कन हटाएंगे। तो अब हम इसकी साइड चेंज करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत सा गोल्डन कलर आ चुका है, बिल्कुल भी ये जले नहीं हैं। और इन सबको हम टर्न कर लेंगे और हल्का हल्का सा ऊपर से प्रेस भी कर देंगे।
तो यहाँ पे
फ्लेम को अपने हाई नहीं करना, बिल्कुल दम वाली फ्लेम रखनी है। जैसे हम चावलों पे दम लगाते हैं ना, बस वैसे ही रखना है, वरना ये सारे आलू जल जाएंगे। तो अब हम pizza सॉस लेंगे।
तो अब
यहाँ पे हम फ्लेम को बंद कर देंगे। फ्लेम को हम अब ऑन नहीं रखेंगे और बंद फ्लेम पर ही अब हम ये सारा काम करेंगे। pizza सॉस लगा देंगे इन सब के ऊपर। अगर आपके पास pizza सॉस नहीं है तो आप यहाँ पे केचप भी यूज़ कर सकते हैं। खूब अच्छे से भर भर के हम pizza सॉस लगाएंगे ताकि अच्छे से इनके अंदर फ्लेवर आ जाए। और अब हम टॉपिंग करेंगे तो सबसे पहले इसके ऊपर चीज़ डालेंगे। चीज़ तो बच्चों की बहुत ही ज़्यादा फेवरेट होती है और बहुत ज़्यादा पसंद होती है। जितनी भी हम डालें उतनी ही कम लगती है उनको। तो आप जितनी अवेलेबल हो आपके पास आप उतनी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे अब मेरे पास कुछ वेजिटेबल्स, थोड़ी सी शिमला मिर्च है और थोड़ी सी मेरे पास गाजर है। मेरे पास टमाटर नहीं था तो मैंने गाजर ही काट ली। अगर आपके पास टमाटर है तो आप वो भी लगा सकते हैं, आप प्याज भी लगा सकते हैं और चिकन की भी टॉपिंग कर सकते हैं। टोटली आप पे डिपेंड करता है कि आपको क्या चीज़ें पसंद हैं। आपको जो भी पसंद हो आप लगा सकते हैं। वैसे बच्चे वेजिटेबल्स नहीं खाते, लेकिन अगर इस तरह बना कर देंगे तो वेजिटेबल्स भी बच्चे बड़ी आसानी से और बड़े खुश होकर खा लेते हैं। तो अब इसके ऊपर थोड़ी सी सीजनिंग डालेंगे, थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी हम इसके ऊपर कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे और थोड़ी सी ओरिगेनो डालेंगे ताकि पिज़्ज़े का बहुत अच्छा सा फ्लेवर आए। कवर कर देंगे और कवर करके हम तीन से चार मिनट इसको छोड़ देंगे ताकि आलू की नीचे वाली साइड भी कुक हो जाए और साथ में चीज़ भी मेल्ट हो जाए। तो यहाँ पे देखें कि चार मिनट हो चुके हैं और चीज़ बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और हमारे पिज़्ज़े जो बहुत अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें एक प्लेट पे निकाल लेंगे।
जब आप
आप ये पिज़्ज़े बनाएंगे ना तो आप मुझे दुआएं देंगे कि इतनी झटपट वाली रेसिपी है ये, और बच्चे और बड़े सभी बहुत खुश हो जाएंगे। और मेहमानों को सर्व करेंगे तो मेहमान तो आपसे ज़रूर पूछेंगे कि आपने कौन सी बेकरी से ये पिज़्ज़े मंगवाए हैं। ऊपर से हम बच्चों की बहुत ही ज़्यादा फेवरेट मायोनीज से इन पिज़्ज़े को डेकोरेट कर देंगे। तो बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही झटपट से बनने वाले बहुत ही यम्मी से पिज़्ज़े हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं।
तो अभी बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो मैं आपको इसकी उल्टी साइड भी दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके बिल्कुल भी ये साइड जली नहीं है, ना ब्लैक हुई है और ना ही बहुत ज़्यादा डार्क हुई है। बहुत ही ज़बरदस्त सा प्यारा सा गोल्डन कलर आया है और बहुत ही सॉफ्ट ये पिज़्ज़े बनकर तैयार होते हैं। मैंने ये पिज़्ज़े बच्चों को लंच में देने के लिए बनाए हैं, आप भी बना कर दें और तारीफ़ें समेटें। रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आपको रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप किन किन शहरों से वीडियो को देखते हैं ये भी ज़रूर बताइएगा।
दुआओं।
में याद रखें, अपना रखिएगा बहुत सा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।